Hello students, welcome to Shiv Shankar biology. Shiv Shankar biology में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था BCECE NEET ICR 2022 के लिए PHYSICS का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज आपका संघात संघारित्र से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वीडियो पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन कहता है कि समरूप विद्युत क्षेत्र में एक विद्युत द्विध्रुव जब इसे क्षेत्र के साथ थीटा कोण बनाते हुए रखते हैं तो अनुभव करता है। ऑप्शन ए में दिया है बल तथा बल आघूर्ण दोनों। ऑप्शन बी में दिया है बल परंतु कोई बल आघूर्ण नहीं। ऑप्शन सी में दिया है बल आघूर्ण परंतु कोई बल नहीं। और ऑप्शन डी बल तथा बल आघूर्ण दोनों ही नहीं। तो समरूप विद्युत क्षेत्र में एक विद्युत द्विध्रुव जो है वो अनुभव करता है बल आघूर्ण परंतु कोई बल नहीं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि एक अचर वैद्युत द्विध्रुव के परिवेश क्षेत्र में ऑप्शन ए सिर्फ चुंबकीय क्षेत्र होगा, ऑप्शन बी सिर्फ विद्युत क्षेत्र होगा, और ऑप्शन सी विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र दोनों होंगे, और ऑप्शन डी विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र में दोनों में से कोई भी नहीं। तो देखिए एक अचर वैद्युत द्विध्रुव के प्रवेश क्षेत्र में जो आपका होगा वह सिर्फ और सिर्फ विद्युत क्षेत्र होगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो है हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है गास प्रमेय का उपयोग करके विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए गोलीय गॉसीय पृष्ठ लेना सुविधाजनक नहीं है, क्योंकि ऑप्शन ए में दिया है इस स्थिति में गास नियम से तीव्रता ज्ञात नहीं की जा सकेगी। ऑप्शन बी इस प्रश्न में गोलीय सममितता नहीं है। ऑप्शन सी कूलाम नियम गॉसीय नियम से अधिक मूलभूत है, और ऑप्शन डी गोलीय गॉसीय पृष्ठ द्विध्रुव आघूर्ण को बदल देगा। देखिए गास प्रमेय का उपयोग करके विद्युत ध्रुव द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो ज्ञात करने के लिए गोलीय गॉसीय पृष्ठ लेना जो सुविधाजनक नहीं है, इसका कारण है क्योंकि इस जो ये करा जो प्रश्न दिया गया है, जो क्वेश्चन दिया गया है ना, इसमें प्रश्न में जो गोलीय सममितता है वो नहीं है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है गास का नियम लागू नहीं होता है यदि ऑप्शन ए में दिया यदि चुंबकीय बल चुंबकीय एकल ध्रुव विद्यमान होते हैं। ऑप्शन बी व्युत्क्रम वर्ग का नियम पूर्णतः सत्य नहीं होता है। ऑप्शन सी प्रकाश का वेग सार्वत्रिक नियतांक नहीं होता, और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो गास का नियम जो लागू नहीं होता है वह आपका व्युत्क्रम वर्ग का नियम पूर्णतः जो है सत्य नहीं होता। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन था कि गास के नियम का लागू नहीं होता है, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी।
उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, पानी से भरे एक गोले के अंदर एक विद्युत द्विध्रुव उत्तर दक्षिण दिशा में रखा जाता है, कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए, गोले की तरफ विद्युत फ्लक्स आ रहा है। ऑप्शन बी, गोले से बाहर विद्युत फ्लक्स जा रहा है। ऑप्शन सी, जितना विद्युत फ्लक्स गोले की तरफ आ रहा है उतना ही विद्युत फ्लक्स गोले से बाहर जा रहा है। ऑप्शन डी, पानी विद्युत फ्लक्स को गोले के अंदर नहीं आने देता। तो देखिए क्वेश्चन है कि पानी से भरे एक गोले के अंदर एक विद्युत द्विध्रुव उत्तर और दक्षिण दिशा में रखा जाता है। तो ये जो ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, कथन दिया गया है, इनमें से कौन सा आपका कथन जो है सत्य है यानी सही है। तो देखिए यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी में जो क्वेश्चन आपका दिया है आंसर, वो दिया है कि जितना विद्युत फ्लक्स गोले की तरफ आ रहा है ना, उतना ही जो विद्युत फ्लक्स गोले से क्या हो रहा है, बाहर जा रहा है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो है हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, एक संधारित्र को बैटरी द्वारा आवेशित करके बैटरी को विच्छेद कर देते हैं, तो संधारित्रों की पट्टिकाओं के बीच डाई इलेक्ट्रिक यानी परावैद्युत पट सरकाते हैं, तो जिसके फलस्वरूप क्या होता है? ऑप्शन ए में दिया है कि संधारित्र पट्टिकाओं पर आवेश में कमी होती है तथा पट्टिकाओं पर विभवांतर में वृद्धि होती है। ऑप्शन बी में पट्टिकाओं पर विभवांतर में वृद्धि होती है, संचित ऊर्जा में कमी होती है, परंतु पट्टिकाओं पर आवेश में कोई परिवर्तन नहीं होता है। ऑप्शन सी में दिया है पट्टिकाओं पर विभवांतर में कमी होती है, संचित ऊर्जा में कमी होती है, परंतु पट्टिकाओं के आवेश पर कोई परिवर्तन नहीं होता है। ऑप्शन डी में दिया है कि उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए क्वेश्चन कहता है कि एक संधारित्र को बैटरी द्वारा आवेशित करके बैटरी को विच्छेद कर देते हैं, तो संधारित्र पट्टियों के बीच डाई इलेक्ट्रिक पट सरकाते हैं, तो उसके पश्चात यानी जिसके फलस्वरूप पट्टिकाओं पर विभवांतर में कमी होती है, संचित ऊर्जा में कमी होती है, परंतु पट्टिकाओं के आवेश पर कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसलिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन कहता है कि प्रत्येक आवेशित संधारित्र में ऊर्जा रहती है। ऑप्शन ए में दिया है धन आवेश पर, ऑप्शन बी में दिया है धन आवेश एवं ऋण आवेश दोनों पर, ऑप्शन सी में दिया है पट्टिकाओं के मध्य क्षेत्र में, और ऑप्शन डी में दिया है संधारित्र की प्लेटों के सिर पर। देखिए क्वेश्चन है कि प्रत्येक आवेशित संधारित्र में ऊर्जा रहती है, तो प्रत्येक आवेशित संधारित्र में जो ऊर्जा रहती है वो वह पट्टिकाओं के मध्य क्षेत्र में रहती है। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है जब दो आवेशित चालकों पर परस्पर स्पर्श कराया जाता है तो ऑप्शन ए में दोनों चालकों की कुल ऊर्जा संरक्षित रहती है, ऑप्शन बी दोनों चालकों का आवेश संरक्षित रहता है, ऑप्शन सी आवेश और ऊर्जा दोनों संरक्षित रहती है, और ऑप्शन डी में दिया है परिणामी विभव प्रारंभिक विभव की माध्य के तुल्य रहता है। तो देखिए जब दो आवेशित चालकों पर परस्पर स्पर्श कराया जाता है तो दोनों चालकों का जो आवेश है वह संरक्षित रहता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है वह विभव प्रवणता जिस पर किसी संधारित्र का परावैद्युतांक पंक्चर हो जाता है उसे कहते हैं। ऑप्शन ए परावैद्युतांक, ऑप्शन बी परावैद्युत क्षमता, ऑप्शन सी परावैद्युत प्रतिरोध और ऑप्शन डी परावैद्युत संख्या। तो देखिए विभव प्रवणता जिस पर किसी संधारित्र का परावैद्युतांक पंक्चर होता है उसे परावैद्युत क्षमता कहते हैं। राइट आंसर ऑप्शन बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता निर्भर करती है। ऑप्शन ए प्रयुक्त धातु के प्रकार पर, ऑप्शन बी प्लेटों की मोटाई पर, ऑप्शन सी प्लेटों के मध्य आरोपित विभवांतर पर और ऑप्शन डी प्लेटों के मध्य की दूरी पर। तो देखिए समांतर प्लेट संधारित्र की जो धारिता निर्भर करती है वह प्लेटों के मध्य की दूरी पर निर्भर करती है। तो right answer option number D. उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है संधारित्र के मध्य ऊर्जा रहती है। ऑप्शन बी, ऑप्शन ए में दिया है वैद्युत क्षेत्र के रूप में, ऑप्शन बी चुंबकीय क्षेत्र के रूप में, ऑप्शन सी वैद्युत और चुंबकीय क्षेत्र दोनों के रूप में और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए संधारित्र के मध्य ऊर्जा जो रहती है वो वह वैद्युत क्षेत्र के रूप में रहती है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है दो जुड़े हुए आवेशित पिंडों के बीच कोई धारा नहीं बहती जब उनमें समान होता है। ऑप्शन ए धारिता या क्यू बाई भी अनुपात, ऑप्शन बी बराबर होता है आवेश, ऑप्शन सी में दिया है प्रतिरोध और ऑप्शन डी में दिया है विभव या क्यू बाई कूलम का अनुपात। तो देखिए दो जोड़े हुए आवेशित पिंडों के बीच कोई धारा नहीं होती है, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी।
उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता बढ़ती है। ऑप्शन ए इसका क्षेत्रफल कम करने पर, ऑप्शन बी इसकी दूरी बढ़ाने पर, ऑप्शन सी इसका क्षेत्रफल बढ़ाने पर और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो समांतर प्लेट संधारित्र की जो धारिता बढ़ती है वह बढ़ता है इसका क्षेत्रफल बढ़ाने पर बढ़ता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, ये क्या संधारित्र में परावैद्युत माध्यम के रूप में धातुओं का उपयोग कर सकते हैं? ऑप्शन ए हाँ, ऑप्शन बी नहीं, ऑप्शन सी प्रयोग पर निर्भर करता है और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए संधारित्र में परावैद्युत माध्यम के रूप में धातु का उपयोग आप नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, कथन सत्य है, सत्य कथन इनमें से चुनना है कि समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच की दूरी बढ़ाने पर। ऑप्शन ए में दिया है प्लेटों के बीच के स्थान में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता घटेगी। ऑप्शन बी में है प्लेटों के बीच के स्थान में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बढ़ेगी। ऑप्शन सी प्लेटों के बीच के स्थान में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता अपरिवर्तित रहेगी और ऑप्शन डी प्लेटों के बीच विभवांतर घटेगा। तो देखिए समांतर प्लेट संधारित्र के प्लेटों के बीच की दूरी बढ़ाने पर प्लेटों के बीच के स्थान में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता अपरिवर्तित रहेगी। राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी। तो स्टूडेंट्स ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और सारे क्वेश्चन का PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप इस PDF को डाउनलोड कर लीजिएगा।